नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पहल क्लासेस में। आज हम बात करेंगे दिशा और दूरी के एमसीक्यू PART -2 की। पहले क्वेश्चन की बात करते हैं। विवेक और अशोक एक निश्चित स्थान से चलना प्रारंभ करते हैं। विवेक उत्तर की ओर तीन किलोमीटर चलता है। विवेक है वो उत्तर की तरफ तीन किलोमीटर चलता है, फिर दाएँ घूमता है और चार किलोमीटर चलता है। दाएँ घूमकर कितना चलता है? चार किलोमीटर चलता है विवेक। अशोक पश्चिम की ओर पाँच किलोमीटर चलता है। अशोक जो है पश्चिम की तरफ पाँच किलोमीटर जाता है दोस्तों, और दाईं ओर मुड़ता है, फिर तीन किलोमीटर चलता है। दाईं ओर मुड़कर कितना? तीन किलोमीटर चला। अब इसने कहा वे एक दूसरे से कितनी दूरी पर है? तो दोस्तों विवेक यहाँ पे है और अशोक यहाँ पे है। ये चार किलोमीटर की दूरी है और ये पाँच किलोमीटर की दूरी है। ये देखिए यहाँ पे पाँच है, यानी टोटल दूरी कितनी है? नौ किलोमीटर। ये दोनों कितनी दूर है एक दूसरे से? नौ किलोमीटर दूर है। तीसरा ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट, एक शाम राजा ने सूर्य की ओर चलना शुरू किया। तो दोस्तों आपको पता होना चाहिए सूर्योदय जो होता है वो पूर्व दिशा में होता है और सूर्यास्त जो होता है वो पश्चिम दिशा में होता है। तो शाम को सूर्य की ओर चलना प्रारंभ किया, यानी कि वो पश्चिम दिशा की ओर जा रहा है। थोड़ी दूर चलकर वह अपने दाईं ओर घूमा, दाईं ओर यानी कि इधर घूमेगा, फिर अपनी दाईं ओर घूमा, फिर दाईं ओर घूम के दोस्तों इधर की तरफ जाएगा। थोड़ी दूर चलकर वह फिर अपनी दाईं ओर घूमा, तो दोस्तों थोड़ी दूर चलकर फिर अपनी दाईं ओर घूमा, यानी कि वो इस दिशा में जा रहा है। ये दिशा कौन सी है? दक्षिण। कौन सी दिशा है? दक्षिण दिशा है, यानी ऑप्शन एक राइट हो जाएगा। नेक्स्ट, राधिका अपने घर से दक्षिण में पचास मीटर गई, दक्षिण की तरफ पचास मीटर गई राधिका, फिर बाएँ मुड़ी। बाएँ मुड़ेगा तो दोस्तों किस साइड मुड़ेगा? इस साइड मुड़ेगा, क्योंकि नीचे की तरफ देखिए आप देख सकते हैं बायां यानी लेफ्ट हैंड किस साइड होगा? इस साइड होगा। बाएँ मुड़कर बीस मीटर गई, पुनः वह उत्तर की ओर तीस मीटर गई, फिर वह वापस उत्तर की ओर कितनी गई? तीस मीटर गई। अब उसका घर इस स्थान से किस दिशा में होगा? तो उसका जो घर है वो इस स्थान से किस दिशा में होगा? इस दिशा में। ये दिशा कौन सी है दोस्तों? ऊपर की साइड उत्तर होता है और इधर क्या होता है? पश्चिम। तो वो कौन सी दिशा में है? उत्तर पश्चिम दिशा में, यानी ऑप्शन दो राइट हो जाएगा। नेक्स्ट, दीपा ने उत्तर की ओर पिचहत्तर मीटर की दूरी तय की। दीपा है उसने उत्तर की ओर पिचहत्तर मीटर की दूरी तय की, सबसे पहले ऊपर की ओर, फिर बाईं ओर मुड़ी। बाईं ओर मुड़ेगी तो इस साइड मुड़ेगी, लगभग पच्चीस मीटर तक गई, फिर बाईं ओर मुड़ गई और अस्सी मीटर चली, इधर मुड़ के अस्सी मीटर चल के आ गई। अंत में वह पैंतालीस डिग्री के कोण पर दाईं ओर मुड़ी। पैंतालीस डिग्री के कोण पर, तो दोस्तों दाईं साइड ये है और पैंतालीस डिग्री का कोण ऐसे बनेगा इसमें। वह आखिर किस दिशा में आगे बढ़ रही थी? तो दोस्तों ये तो है उत्तर की साइड में और ये है पश्चिम की साइड में। अब वो किस दिशा के अंदर जा रही है?
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये कौन सी दिशा की तरफ जा रही है, ये जा रही है उत्तर पश्चिम की तरफ, क्योंकि ये उत्तर है, ये यहाँ पे अपन मान सकते हैं ये कितना है, पश्चिम, ठीक है। तो यहाँ पे ये नीचे से जो इस दिशा के अंदर 45 डिग्री में मुड़ेगी तो ये कौन सी दिशा के अंदर जा रही है, उत्तर पश्चिम दिशा में जा रही है। इसका आंसर हो जाएगा दो। नेक्स्ट, यदि मैं उत्तर की ओर अपना दायां हाथ फैलाकर खड़ा हूँ, तो दोस्तों दायां हाथ उत्तर की तरफ है तो बायां हाथ दक्षिण की साइड होगा। तो यह बताओ कि पीठ, पीठ पीछे की साइड में होगी दोस्तों, तो वो पीठ किस दिशा में होगी, पीठ होगी उसकी पूर्व दिशा में। ये उत्तर हो गया जिसकी तरफ उसका दायां हाथ है, राइट हैंड है, ये लेफ्ट हैंड है दक्षिण की तरफ, उसकी पीठ जो है वो किस दिशा की तरफ है, पूर्व की ओर है, यानी ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट, घड़ी में साढ़े चार बजे का समय दिख रहा है, यदि मिनट की सुई पश्चिम दिशा को दिखा रही है, तो दोस्तों एक घड़ी है जिसमें साढ़े चार बज रहे हैं, तो चार की सुई जो घंटे की सुई वो चार पे रहेगी और मिनट की सुई किस पे रहेगी, इस पे। ये दिशा पश्चिम है, तो दोस्तों ये दिशा पश्चिम है, तो आपको ये जो नीचे ये जो घंटे की सुई है ये कौन सी दिशा को दिखाएगी, तो नीचे की तरफ क्या होगा दोस्तों, दक्षिण होगा, यहाँ क्या होगा, उत्तर होगा, यहाँ क्या होगा, पूर्व होगा। तो घंटे की जो सुई है वो किस दिशा में है, वो है दक्षिण पश्चिम या पश्चिम दक्षिण, यानी ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट, राम अपनी उत्तर पश्चिम चार किलोमीटर चला, राम उत्तर पश्चिम दिशा में चार किलोमीटर चला, उत्तर पश्चिम यानी ये दिशा में, वहाँ से वह नब्बे डिग्री दक्षिणावर्त घूमा। दक्षिणावर्त दिशा कौन सी होती है दोस्तों, जो घड़ी की सुई होती है वो होती है दक्षिणावर्त, वहाँ से वह नब्बे डिग्री पे घूमा, दक्षिणावर्त यानी कि इस साइड में नब्बे डिग्री पर घूम के चार किलोमीटर चला है। वहाँ से वह नब्बे डिग्री दक्षिणावर्त घूमा, नब्बे डिग्री दक्षिणावर्त यानी कि फिर घड़ी की दिशा में घूमेगा, यानी यहाँ घूम गया नब्बे डिग्री और चार किलोमीटर चला। अब वह अपनी प्रारंभिक अवस्था से किस दिशा में है, तो प्रारंभ उसने यहाँ से किया था, अब वो कौन सी दिशा में है, प्रारंभिक से कौन सी दिशा के अंदर है दोस्तों, ये है पूर्व और ये हो जाएगा उत्तर, यानी कि उत्तर पूर्व दिशा में, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट, प्रातः सूर्य की तरफ चेहरा करके मुकेश सड़क पर चलना प्रारंभ करता है, यानी कि वह पूर्व दिशा में चलना है, सूर्योदय के समय पूर्व दिशा की ओर सूर्योदय होता था, ये पूर्व दिशा की ओर चल रहा है। कुछ समय चलने के बाद वह अपनी दाईं ओर मुड़ा, दाईं ओर मुड़ा यानी कि इस साइड में मुड़ गया। उसके बाद वह अपनी बाईं ओर मुड़ा, उसके बाद दोस्तों वह अपनी बाईं ओर मुड़ा यानी कि लेफ्ट हैंड साइड की तरफ मुड़ गया। अब वह किस दिशा में चल रहा है, तो दोस्तों अब वह किस दिशा की ओर चल रहा है, तो ये दिशा कौन सी थी, पूर्व थी, तो पूर्व दिशा की ओर चल रहा है, यानी ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट, अरुण पूर्व की ओर सीधे चलना प्रारंभ करता है, अरुण है वो पूर्व की ओर सीधे चलता है और कितने चलता है, पिचहत्तर किलोमीटर तक जाता है, पिचहत्तर मीटर तक जाता है। फिर वो बाईं ओर मुड़ता है।
पिचहत्तर मीटर चलने के बाद बाईं ओर मुड़ता है, बाईं ओर मुड़कर 25 मीटर सीधे चलता है। 25 मीटर चलने के बाद पुनः बाईं ओर मुड़ता है और 40 मीटर चलता है। अंत में वह फिर बाईं ओर मुड़ता है और 25 मीटर चल के आता है। बाईं ओर मुड़ता है, 25 मीटर चल के आता है। वह प्रारंभिक बिंदु से किस दूरी पर? दोस्तों ये पूरी दूरी कितनी थी? 75, और ये जो बीच की दूरी है वो कितनी है? 40। अब वो इस स्थान पे है तो 75 में से 40 गए, कितनी दूरी पर हो जाएगा? 35 मीटर की दूरी पर हो जाएगा। नेक्स्ट।